आप मुझे अनकेडमी पर भी फोलो कर सकते हैं वहाँ जाकर हर्बेट सिंग सर्च करें कॉष्चं करने जारे हैं और आज का हमारा टौ्पिक है European Companies जो भारत में European Companyा आई थी तो उनके बारे में हम इसक्राइए कम्पनी कौन शी थी, पहला अंग्रेज कौन आया था, सबसे पहले कौन आया थे भारत में जो बारे मेंसे डीसक्राइए सर्फंब कर किखे हूए वीडियो बिल्कुल पसंद आएगी अगर फिर भी कोई दिक्कत रह जाती है तो आप question कर सकते हैं बाद में तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं भारत आने वाला पर्थम European कौन थे जो भारत में सबसे पहले European आये थे दोस्तों कौन थे अगर आपको पता है त तो सबसे पहले दोस्तों भारत में कौन से European आये थे पुर्टगाली आये थे हैं जी दोस्तों जो भी सुन रहे हैं तो प्लीज बता दीजिए आवाज आ रही है नहीं आ रही है अगर वोईस आ रही है तो ठीक है क्या आप सुन पा रहे हैं हाई इस्वर जी हाजी मैं बोल पहुंच पा रही है एस और नू सैद आवाज नहीं पहुंच पा रही है आप तक येश पहुंच रही है तो फिर ठीक है फिर करते हैं तो दोस्तो भारत आने वाले जो पुर्थम यूरोपियन कौन थे पुर्टगाली थे पुर्टगाली सबसे पहले भारत में आये थे जो यूरोपियन आये थे सबसे पहले तो दोस्तो वो कौन थे पुर्टगाली इसके बाद दोस्तो आपको बता देना चाहतो भारत में जो प पहली फ्रेंच फेक्ट्री थी, वो कहां पर स्थापित की गई थी, सूरत तो कौन थे पुर्थ गाली थे इसके बाद कोशन है दोस्तो निम्रिखित में से कौन सा भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज है मतलब कौन सा पहला अंग्रेजी जहाज भारत आया था उसका नाम बताना है ओप्शन है एलिजबेट इसकेंड है बंगाल थर्ड है रेड ड्रेगन एलिजबेट बंगाल या रेड ड्रेगन इनमें से कौन सा अंग्रेजी जहाज है जो भारत में सबसे पहले आया था एलिजबेट बंगाल या रेड ड्रेगन वह सो होट ऐलीजबेथ, बंगाल या रेड ड्रेगन हाँ जी रेड ड्रेगन बिल्कुल correct answer है तो दोस्तो इसके बाद मैं question पूछना चाहता हूं आपसे जो भारत में सबसे पहला अंग्रेज आया था वो कौन था उसका क्या नाम है जो भारत में सबसे पहला अंग्रेज आया था वो कौ तुम में बता दिता हूं आपको कैप्टन सबसे पहले आया था जो अंग्रेज था अगर हम अंग्रेज Ö की बात करें तो शबसे सबसे पहले आया था और अगर हम बात करें यूरोपीयन की तो सब से पहले आय थी पुर्तगाली और पूर्त假ली में कौन आया था वह अभी मैं कोशन आप से पुछूँगा तो दोस्तों काप्टन-ौकीन्स के नेत्रतव में हेक्तर नाम्मग पहला अंग्रेजी जहाज 1608 एश्वी में सूरत के बंदरगा पर आकर रुका था तथा होकिन्स ही वह पृत्थम अंग्रेज व्यक्ती था जिसने समुन्दरी मार्ग से भारत की भूमी पर कदम रखा था इसके बाद दोस्तों भारत में डश का सबसे प्रात्मिक प्रारंबिक उपनिवेश कहां था भारत में डश का प्रारंबिक उपनिवेश कहां था ओप्शन है आपके लिए मसूली पर्टनम सेकिंड है पुली कट थर्ड है सूरत भारत में डश का सबसे प्रारंबिक उपनिवेश कहां था मसूली पर्टनम पुलीकर्ट या सूरत तो दोस्तो इसमें होगा मसूली हाँ जी ए बिल्कुल करेक्टर अंसर है मसूली पत्नम तो आपको बता देता हूँ भारत में डचोगा जो सबसे प्रारंबिक उपनिवेश था दोस्तो मसूली पत्नम में था 605 इस्वी में इसके बाद दोस्तो कुशन है निम्लिखित में से कौन सा स्थान भारत में पुर्तुगालियों का मुख्यालिय था मतलब पुर्तुगाली थे उनका हेड ओफिस कौन सा था इन जगे में से भारत में ऑप्शन है कोचिन सेकेंड है गोवा थरड़े दोस्तो काली कट कोचिन, गोवा या काली कट निमलिकित में से कौन स्थान भारत में पुर्टगालियों का मुख्याल्य था कोचिन, गोवा या काली कट तो इसका जो correct answer होगा जो क्या होगा गोवा, तो दोस्तो मैं आपको बता देता हूँ जो गोवा था, ये काफी टाइम तक जो पुर्टगाली थे, उनका मुख्याल्य रहा था तो इसका correct answer होगा गोवा इसके बाद एक important question है दोस्तो और ये question बहुत बार पूछा गया है और graduation level पे भी पूछा गया है, 12th level पे भी पूछा गया है तो question आप ध्यान से सुने अंग्रेज सासक चार्ल्स द्वित्य को किसकी राजकुमारी से विभा करने के लिए जो मुंबई था दहिज में दिया गया था अंग्रेज सासक था दोस्तो चार्ल्स द्वित्य है तो उन्होंने किसकी राजकुमारी से साधी की थी और उस साधी में उसे मुंबई दहिज में मिला था तो किस से साधी की गई थी option है आपके लिए Denmark Second है France Third है Portugal Denmark, France या Portugal इनमें से कौन्छा correct answer है चार्ल्स द्वित्य की साधी हुई थी और उस साधी में हाँ जी हाँ पुर्टगाल बिल्कुल correct answer है आपका तो दोस्तो 1661 इस्वी में इंग्लेंड के समराथ चार्ल्स द्वित्य का विवा पुर्टगाल की राजकुमारी कैथरीन से होने के कारण मुंबई दहेज के रूप में दस पॉंड के बदले वार्षिक प्राप्त हुआ था कैथरीन से होने के कारण जो साधी हुई थी मुंबई दहेज के रूप में दस पॉंड के बदले प्राप्त हुआ था कर दो कर दो कर दो कर दो